Sahitya Nidhi में सुनिए उपेन्द्रनाथ अश्क की लिखी हुई कहानी काले साहब। उपेन्द्रनाथ अश्क बड़े लेखक रहे हैं। काले साहब कहानी उनकी प्रिय कहानियों में से एक थी। ये कहानी दो बार अनुवादकों द्वारा अनुदित होकर अमरीकी पत्रिकाओं में भी छपी है। जर्मन भाषा में भी इस कहानी का अनुवाद हुआ है। प्रस्तुत है कहानी काले साहब। डीएम की कोठी से बाहर निकलकर श्रीवास्तव ने रिस्ट वॉच की ओर देखा। आठ बजे थे। उसके पास पूरा एक घंटा था। चपरासी ने डीएम के नौ बजे वापस आने की बात कही थी, तो क्यों ना वो गजानन को इलाहाबाद में अपने शुभागमन का सुसमाचार दे आए। एक पंथ दो काज में उसका सदा ही विश्वास रहा था। बल्कि यदि किसी पंथ के दो के बदले चार काज हों तो वो उन सबको एक साथ निपटाने से कभी न चूकता था। यही कारण था कि छः सात वर्ष पहले के पचास साठ रुपये मासिक पाने वाले पत्रकार से उन्नति कर वो इस थोड़े से अरसे में डिप्टी कलेक्टर हो गया था। न केवल ये, बल्कि डिप्टी कलेक्टर होने के बाद इसी चुस्ती और चालाकी के बल पर वो सूने और बीहड़ जिलों को फलांगता हुआ इलाहाबाद नियुक्त हुआ था। आज ही प्रातः इलाहाबाद में उसका पदार्पण हुआ था और आज ही वो अपने अफसर के यहाँ हाजिरी देने जा पहुँचा था। पर डीएम लखनऊ से दौरे पर आने वाले एक मंत्री के यहाँ हाजिरी देने हुए गए हुए थे, इसलिए एक घंटा श्रीवास्तव के पास खाली था। गजानन उसका बचपन का मित्र था, एलनगंज में रहता था, यूनिवर्सिटी में लेक्चरर था। अभी वो घर पर ही होगा। ये सोचकर श्रीवास्तव ने इस खाली समय में उसी के यहाँ हो आने का फैसला किया। कचहरी के पास से गुजर वो सड़क पर आ खड़ा हुआ। एक दिन वो इसी कचहरी का बड़ा हाकिम बनेगा, ये ध्यान आते ही गर्व से उसकी एड़ियां तनिक उठ गईं। उसके हाथ वो शर्ट के अकड़े कॉलर पर होते हुए दामन पर आकर रुक गए और पंजों पर एक दो बार जोर देते हुए उसने आगे पीछे से वो शर्ट को ठीक किया। तभी उसने देखा कि सामने बारह दरी के पास दो रिक्शा वाले जैसे उसी को लेकर कुछ कहते हुए चले आ रहे हैं। रिक्शा! उसने साहबी स्वर से गले में शब्द को तनिक उमेटते हुए आवाज़ दी। जी हुजूर। और दोनों रिक्शा उसके सामने आ खड़े हुए। क्यों भाई, घंटे के हिसाब से चलोगे? कहाँ जाएंगे? पहले रिक्शे वाले ने पूछा। कहीं भी जाएं। क्या घंटा मिलेगा? जो भी रेट होगा। रुपया घंटा लेंगे। दस आना मिलेगा। अजी आइए हुजूर, आप इधर आइए। दूसरे रिक्शे वाले ने बड़े लटकते हुए लखनवी ढंग से हाँक लगाई। हाँ हाँ, तुम ले आओ।
और दूसरे रिक्शे के बराबर आते ही श्रीवास्तव उचक कर उसमें बैठ गया। बुशर्ट को दोनों ओर दामन से जरा खींचकर उसने ठीक किया और पतलून को तनिक ऊपर उठा लिया कि उसकी क्रीज खराब ना हो जाए। वो पीछे की ओर पीठ लगाकर आराम से नहीं बैठा। बुशर्ट के मसले जाने का उसे भय था और डीएम से मिलने तक वो इसी प्रकार लग दग बने रहना चाहता था। रिक्शे पर वो इस प्रकार अकड़ा बैठा था जैसे डीएम से हाथ मिलाकर अभी अभी कुर्सी पर बैठा हो। सीधा, अकड़ा और चाक चौबंद। रिक्शा वाला खाकी सूट पहने था। सूट बहुत मैला नहीं था, शक्ल से भी वो साधारण रिक्शे वाला मालूम न होता था। इलाहाबाद के रिक्शा वालों में देहातियों का बाहुल्य रहता है। फसल का मौसम ना हो और काम से छुट्टी हो तो निकटवर्ती गांवों के देहाती अपने लंबे तगड़े शरीर पर खादी की बंडी और कमर में अंगोछा बांध मुर्री में एक जून का राशन लिए इलाहाबाद की ओर चल पड़ते हैं। संध्या को पहुंचते हैं, रात के लिए रिक्शा लेते हैं और सवारी से किराया लेकर ही दूसरे जून के सत्तू खरीदते हैं। इन्हीं रिक्शा वाले देहातियों की सुविधा के लिए बहुत से पनवाड़ियों ने पान, बीड़ी, सिगरेट के साथ सत्तू के थाल भी सजा रखे हैं, जिनके पिरामिडों में खुशी हरी मिर्च अजब बहार देती है। ये देहाती रिक्शा वाले रिक्शा चलाते चलाते जब जरा समय पाते हैं तो सेर आध सेर सत्तू ले उन्हीं की थाली में गूंद लौंदा सा बनाकर हाथ पर रख लेते हैं और मिर्चों की सहायता से निगल कर पास के किसी नल से दो घूंट पानी पी लेते हैं। कहते हैं कि गीदड़ की मौत आती है तो नगर की ओर भागता है। उस गीदड़ और इन देहातियों में कोई विशेष अंतर नहीं। दिन दिन भर और कई बार दिन और रात भर रिक्शा चला जहाँ वे साल साल भर का लगान कमा कर ले जाते हैं, वहाँ फेफड़ों को भी खोखला कर जाते हैं। दूसरे रिक्शा वाले इलाहाबाद के ही ऐसे नागरिक मजदूर हैं जो द्वितीय महायुद्ध के बाद बेकार हो गए हैं। रिक्शा चलाते चलाते उनकी पसलियाँ निकल आई हैं, यक्ष्मा उनकी आंखों में झांकता है, तो भी वे महंगाई के इस ज़माने में बाल बच्चों का पेट भरने के लिए रिक्शा खींचने को विवश हैं। श्रीवास्तव प्रयाग का ही निवासी था। वो इन दोनों तरह के रिक्शा वालों से भली भांति परिचित था, किंतु उसका ये रिक्शा वाला उसे इन दोनों में से न दिखाई दिया। इधर रिक्शा वालों की एक तीसरी श्रेणी भी दिखाई देने लगी है। रोनाल्ड कोलमैन की तरह बारीक सी तलवार काट मूछ बनाए, फौजी पैंट या बुशर्ट या केवल टोपी पहने, युद्ध से छुट्टी पाए बेकार फौजी रिक्शा चलाने लगे हैं। रिक्शा चलाते समय उनके सिर का तिरछापन, साइकिल की गद्दी पर बैठे हुए उनकी कमर की अकड़ और पैडल घुमाते हुए बाहर की ओर घुटनों का फैलाव पहली ही दृष्टि में उनके फौजी होने का पता दे देता है।
होंठों के दाएं अथवा बाएं कोने में बीड़ी दबाए तीसरे महायुद्ध के स्वप्न देखते मिस्र, ईरान, इटली, जर्मनी, वहाँ की आज़ाद फ़िज़ा और गोरी गोरी तनवंगियों के ख्वाब लेते वे दंदनाते हुए रिक्शा चलाए जाते हैं। आज़ादी ने उन्हें गिड़गिड़ाना भुलाकर स्वाभिमान से सिर उठाना सिखा दिया है। अधिकांश क्योंकि अर्धशिक्षित हैं, इसलिए स्वाभिमान की सीमाएं कहाँ अक्कड़पन से मिल जाती हैं ये नहीं जानते। मोल भाव अधिक नहीं करते और सवारी को ऐसी दृष्टि से देखते हैं मानो वो लूट मार में पकड़े हुए शत्रु नागरिकों में से कोई हो। परंतु ये रिक्शे वाला यद्यपि सैनिक वर्दी पहने था, पर उसमें वो सैनिकों की सी अकड़ नहीं थी। मुख पर भी उसके अन्य फौजियों की भांति सूखे हुए आटे का सा तनाव न था, बल्कि गुंदी हुई लोई की सी नरमी और लचक थी। क्यों भाई, क्या तुम सेना में काम करते थे? श्रीवास्तव ने अकड़े बैठे बैठे उकता कर शरीर को तनिक सा ढीला छोड़ते हुए पूछा। रिक्शे वाले ने रिक्शा चलाते चलाते तनिक पीछे की ओर देखा। नहीं साहब, सेना में हम क्या काम करते? और ये कहते हुए उसके होंठों पर व्यंग और उपेक्षा भरी मुस्कान दौड़ गई, जिसमें हल्के से दर्द की रेखा भी श्रीवास्तव की आंखों से छिपी न रही। वो मुस्कान मानो कह रही थी कि सेना की नौकरी जैसा निकृष्ट काम हम क्या करते। तो क्या रिक्शाएं चलाते हो? श्रीवास्तव का मतलब था कि चार छः रिक्शा रखकर क्या उनकी आमदनी खाते हो? रिक्शा वाला हंसा। अजी साहब कहाँ, यहाँ तो रिक्शा भी अपना नहीं, किराए पर लेकर चलाते हैं। श्रीवास्तव को उसके स्वर में सभ्यता की यथेष्ट मात्रा लगी, उससे उसे सहानुभूति हो आई। तो ऐसा जान मारू काम तुम काहे को करते हो? उसने कहा। रिक्शा चलाने से तो फेफड़ों पर भी बड़ा जोर पड़ता है। दिन रात हल और फावड़ा चलाने वाले देहाती तो खींच सकते हैं इन्हें, तुम्हारे जैसे शहरियों के बस का ये काम नहीं है। जी क्या हम अपनी इच्छा से चलाते हैं? बीवी है, तीन चार बच्चे हैं, माँ है, दो विधवा बहनें हैं, इतने बड़े कुटुंब का खर्च अकेले हम ही पर है। तुम और कोई काम क्यों नहीं कर लेते? हमको दूसरा कोई काम आता नहीं साहब। तो क्या तुम सदा से रिक्शा चलाते हो? जी नहीं साहब, जब से देश को आज़ादी मिली है। रिक्शे वाले ने रिक्शा चलाते चलाते दाएं हाथ से माथा ठोका और बोला, अंग्रेज यहाँ से गए, काले साहब उनकी जगह आए कि हमारी किस्मत फूटी। देसी साहबों को ना हमारे काम की समझ, ना परख, ना हम उनके काम के, ना वो हमारे। हमने तो अर्जी दी थी कि हमको कोई दूसरा काम नहीं आता, हमको उन्हीं के साथ विलायत भेज दीजिए, पर किसी ने हमारी सुनी नहीं।
तो क्या करते थे तुम? हम कमिश्नर डक के यहाँ काम करते थे। पचास रुपये महीना पाते थे। रहने के लिए दो कमरे थे, कपड़े साहब देते थे। माफ़ कीजिएगा। और रिक्शा वाला बात करते करते संकोच से तनिक रुका। नहीं नहीं कहो, श्रीवास्तव ने फिर अकड़ कर बैठते हुए कहा। ये जो बुशर्ट आपने पहन रखी है, रिक्शे वाले ने पीछे मुड़कर बड़े अदब से कहा, ऐसी तो साहब के यहाँ हम पहना करते थे। श्रीवास्तव फिर ढीला होकर बैठ गया। पीठ भी उसकी पीछे लग गई और बुशर्ट के मसले जाने का भी उसे ध्यान नहीं रहा। अंग्रेज़ों के राज में जो मौज ली, अब कहाँ वो, रिक्शा वाला कहता गया। दिन त्योहार पर इनाम मिलते थे, हमारे ही नहीं बीवी बच्चों तक के कपड़े बन जाते थे। अब बताइए इतना हम कहाँ पाएँ, कैसे बीवी बच्चों का खर्च चलाएं? विवश रिक्शा चलाते हैं, खून सुखाते किसी दिन इसी तरह टरक जाएंगे। पर बात क्या है, तुम किसी देसी साहब के यहाँ काम क्यों नहीं करते? कमिश्नर की जगह कमिश्नर हैं और कलेक्टर की जगह कलेक्टर। रिक्शे वाले ने रिक्शा चलाते चलाते फिर पीछे की ओर देखा। देसी साहब हमें क्या खाकर रखे, वो बोला, और उसके होठों पर वही विद्रूप भरी मुस्कान फैल गई। श्रीवास्तव ने उत्सुकता मिली झल्लाहट से पूछा, कुक थे? जी नहीं, खानसामागिरी हमसे नहीं होती। तो क्या करते थे? बैरा थे? जी हाँ, बैरा थे। तो इसमें क्या बात है, तुम दूसरी जगह नौकरी कर सकते हो, हमारे यहाँ एक बैरा है। जी नहीं, वैसे बैरा हम नहीं थे, हम खाना वाना लाने का काम नहीं करते थे, हम साहब के कपड़े देखते थे। हाँ हाँ, कपड़े अपड़े देखते होगे, बूट वूट साफ करते होगे? जी नहीं, बूट तो भंगी साफ करता था, हम तो सिर्फ कपड़े देखते थे। क्या देखते थे कपड़ों का सारा दिन? अब साहब आपसे क्या बताएं, आप समझेंगे नहीं, रिक्शे वाले ने जरा सा मुड़कर मुस्कुराते हुए कहा। अंग्रेज़ लोगों की बड़ी बातें थीं। एक वक्त एक सूट पहनते थे, रात का अलग, दफ्तर का अलग, दिन के आराम का अलग, सैर सपाटे का अलग, फिर dinner suit, golf suit, polo suit, dance suit, शिकार सूट, उनको ठीक जगह पर रखना, धोबी को देना लेना, साहब को पहनाना, यही हमारा काम था। देसी साहब क्या समझें और परखें हमारा काम। दिन रात महीनों बरसों एक ही सूट घिसाए जाते हैं। यही साहब जिनकी लाल कोठी के पास से होकर अभी हम निकले हैं, बड़े भारी अफसर हैं, पर कभी-कभी ऐसा सूट पहनते हैं जो लगता है कॉलेज के दिनों का संभाले हुए हैं। जहाँ दफ्तर लगाते हैं वहाँ बाथरूम था। शनि की रात को क्या-क्या रौनकें होती थीं। और बगीचा देखा आपने, उसकी क्या दुर्गत हुई है। कभी अंग्रेज़ साहब के ज़माने में उसकी बाहर देखते। वही बगीचा क्या हमारी सिविल लाइंस पड़ी अंग्रेज़ साहबों के नाम को रो रही है। इतने बड़े बड़े बंगले, इतने बड़े बड़े बगीचे रांड के सिर की तरह मुंडे दिखाई देते हैं।
श्रीवास्तव को उस रिक्शे वाले की उपेक्षा और भारतीय रहन सहन के प्रति उसका दुर्भाव बहुत बुरा लगा। यद्यपि वो स्वयं साहबी ठाट बाट से रहना पसंद करता था, परंतु उस समय उसे अंग्रेजी संस्कृति से संबंध रखने वाली प्रत्येक वस्तु के प्रति क्रोध हो आया। उस अज्ञ को तनिक सा विज्ञ बनाने के विचार से उसने कहा, उनके और अपने खान पान, वेशभूषा, रहन सहन में बड़ा अंतर है। वे लोग मांस मछली खाना, शराब पीना बुरा नहीं समझते, गाय और सूअर का मांस खाते हैं। हमारे यहाँ उसको छूना भी पाप है। उनकी औरतें नाचती हैं, हमारे यहाँ कुछ नहीं साहब। रिक्शे वाले ने उसकी बात काटकर और रिक्शे के पैडल पर अपने जोश में और भी जोर देते हुए कहा, हम लोगों का देश गुलामों का देश है। घोंघे की तरह हम अपने आप में बंद होकर रह गए हैं। गरीब होने से हमने गरीबी को स्वर्ग बना दिया है। धनी होने पर भी हम आदत से गरीब बने रहते हैं। रुपया बैंकों में जमा रखते हैं और दाल रोटी पर सब्र करते हैं। हमको हमारा साहब बताता था कि जब भारत आज़ाद था, जब आर्या अर्थात आर्य लोग इस देश में आए थे तो वे भी खूब खाते पीते, नाचते गाते और मौज मनाते थे। ना ये पर्दा था, ना खान पान के ये बंधन थे। हमको हमारा साहब बताता था कि धन का लाभ उसे खर्च करने में है, बैंक में जमा करने में नहीं। रुपया खर्च होता है तो देश के कारीगर, मजदूर, दुकानदार सब काम पाते हैं, नहीं तो बेकारी बढ़ती है। साहब साल के साल फर्नीचर और दरवाजे खिड़कियों पर रंग रोगन कराते थे, छः महीने में वाइट वॉश कराते थे। दो माली, दो बैरे, खानसामा, धोबी, भंगी उनके यहाँ नौकर थे। फिर उनके दम से डबल रोटी वाले, अंडे वाले, कुर्सी मेज वाले और न जाने कौन कौन रोजी पाते थे। श्रीवास्तव के हृदय में ज्वाला सी लपकी। उसका जी चाहा कि वहीं उठकर उस साहब के कुत्ते की गद्दी पर जोर का एक घूंसा दे, लेकिन रिक्शा काफ़ी तेज चला जा रहा था। तब उसने अपना क्रोध अपने परवर्ती गोरे अफसरों पर निकाला। उन सालों का क्या है, जनता को लूटते और मौज उड़ाते थे। जनता को ये क्या कम लूटते हैं? रिक्शा वाले ने पलटकर अपनी मिस्कीन व्यंग्यमयी हंसी के साथ कहा। छोटे से लेकर बड़े अफसर तक सब खाते हैं। वहाँ तो बड़े अफसर कुछ संकोच भी करते थे, यहाँ तो आपाधापी मची है। बस लेना जानते हैं, देना नहीं जानते। अंग्रेज लेता था तो दस आदमियों का पेट पालता था। ये खाते हैं तो जमा करते हैं। खाएं उड़ाएं भी क्या, आदत भी तो हो। वही धोती कुर्ता पहने बाहर भीतर सब जगह बने रहते हैं। पंद्रहवें बीसवें महीने दो महीने पर हजामत बनवाते हैं। नाई, धोबी, बैरा, खानसामा क्या पाएंगे इनसे।
श्रीवास्तव मनी मन उमट सा गया, पर चुप बना रहा कि क्या उस कमीने के मुंह लगे। दूर क्यों जाइए, रिक्शा वाला अपनी रौ में कहता गया। रिक्शे तांगे वालों को ही ले लीजिए, बड़े से बड़ा सेठ रिक्शा करेगा तो मोल भाव करना ना भूलेगा। यहीं एलनगंज में एक ऑनरेरी मजिस्ट्रेट रहते हैं, बड़े आदमी हैं। चौक में उनका एक प्रेस भी चलता है। सदा यहाँ अड्डे पर आ खड़े होते हैं और चाहते हैं कि एक ही सवारी के पैसे देने पड़े, दूसरी सवारी ना हो तो आधा आध घंटे खड़े रहते हैं। अंग्रेज मामूली फौजी भी हो तो कभी मोल भाव ना करता था। फिर जेब में रुपया हुआ तो रुपया दे दिया और दो हुए तो दो दे दिए। एक बार हमारे साहब की मोटर बिगड़ गई थी, यहीं एलनगंज से कचहरी जाने में पाँच रुपये का नोट उन्होंने रिक्शा वाले को दे दिया था। गजानन का घर आ गया था। श्रीवास्तव उचक कर उठा, परंतु वहाँ जाकर मालूम हुआ कि वो तो है ही नहीं। अपना कार्ड छोड़कर श्रीवास्तव मुड़ा और रिक्शे वाले से उसने कहा कि जल्दी से चले। कचहरी के सामने उतरते वक्त श्रीवास्तव ने घड़ी देखी, एक घंटा दस मिनट हुए थे। दूसरा वक्त होता तो दस आने घंटे के हिसाब से बारह आने से अधिक न देता, पर इस रिक्शे वाले को बारह आने देने में उसे हिचकिचाहट हुई। साहबों की कब्र पर लात मारते हुए उसने कहा, एक घंटे से कुछ ही मिनट ऊपर हुए हैं, दो घंटे भी लगाएं तो एक रुपया चार आने होते हैं, पर ये लो दो रुपये, चौदह आने हमारी ओर से बख्शीश समझ लो। रिक्शे वाले ने लगभग फौजी ढंग से सलाम किया और श्रीवास्तव गर्व से एड़ियों को तनिक और उठाता हुआ डीएम की कोठी की ओर चला गया। क्यों, क्या मिला? पहले रिक्शे वाले ने, जो अभी तक अड्डे पर खड़ा था, जोर से पूछा। दो रुपये। दो रुपये? हाँ, दो रुपये। किसी देसी अफसर से मैंने कभी कम लिया जो इससे लेता? साले इन काले साहबों से निपटना मैं ही जानता हूँ। अंतिम वाक्य की भनक श्रीवास्तव के कानों में पड़ गई। उसकी उठी हुई एड़ियां बैठ गईं, शरीर का तनाव और चाल की अकड़ कम हो गई और वो साधारण आदमियों की तरह चलता डीएम के बंगले में दाखिल हुआ। अभी आप सुन रहे थे उपेन्द्रनाथ अश्क जी की लिखी हुई उनकी एक प्रिय और प्रसिद्ध कहानी काले साहब। स्वर दिया था मैंने, यानी सीमा सिंह। हिंदी साहित्य की श्रेष्ठ कहानियाँ सुनने के लिए मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर भी करें। बहुत बहुत धन्यवाद।